भीसन गर्मी के बीच लोगों को सबजी की महगाई रूलाने का काम कर रही है जो लोग सबजी पहले एक किलो लिया करते थे अब आधे किलो में ही काम चलाना पड़ रहा है लोग भी इस बात को कहते नजर आ रहे हैं जब की दुकानदारों का कहना है कि आलू मार्केट में कम ह जिसके कारण आलू 35 रुपए हो गया है और 45 रुपए में बिक रहा है जब कि हरी सबजीयों का दाम काफी बढ़ चुका है इसकी वज़ा मौसम की मार बताई जा रही है लेकिन लोगों को यह भरोसा है कि बारिस होगी तो जरूर सबजी की कीमत में कमी आएगी लेकिन जिस देख डाज़्दा दुकांदारी में भी पड़ रहा है यह दो असद्रारा है यह रही है एक तो गर्मी है उपर से बारिश नहीं हो रही है और उपर से आपकी सब्जी करेड में अब तक चानिक चल पडल है 40 रुप्या, टमाटर है 80 रुप्या, खीरा हत्ती रुप्या, लुखा 40 रुप्या, कोवी है, साड रुप्या, बिंडी है 40 रुप्या, सब महंगाई बढ़ी है, शेल में गिरावटा है. अभी कोवी सब्जी खरीती है आप, 40 के नीचे कोवी सब्जी नहीं मिलगा है, जिसे भी प्याज लसुन का भाव बढ़ा हुआ, सारे सब्जी का मिनिमम लास्टेश समझेगा तो 40 है, अब उपर जाईएगा तो 80 मिलता है, जिसे भी टामाटर सब्जी है, 60-80, गोवी खरीज सब्जी से सुख, सारे सब्जी का भाव बढ़ा हुआ, इससे सारे लोगों का परिशानी जिए, तो अभी मामला हो सकता है, और तो इस तरह का खेती बन निर्वर है, लोग कैसे खेती कर रहे हैं, और बहुत समक्टे हिसाब से खेती का उपर ही होता है, तो जिसके कारण कु उबाहिसा है। रहे है। तैल परन्य करणा ही। तब डिया हुआे होग हं और आधाधा हुठ मांगाःे , अभी में सबस् भाई है। से हुआँ हां सबस्पेजर सवत केघिकली जिस था हुआ भिए occurs त्रहे दिद्स की एखकोरूं सबस्ता है। झाल झाल झाल